नमस्कार दोस्तों, मैं शिवम कुशवाहा आपका स्वागत करता हूं pro guide CS channel में। तो हम लोग देख रहे हैं microsoft office Word. तो जो हमारा पिछला वीडियो लेक्चर था उसमें हम लोगों ने देखा था कि जो ये पैराग्राफ है या फॉन्ट है ये सब कैसे यूज करना है। आज हम लोग देखने वाले थे जो स्टाइल वाला ऑप्शन है इसका कैसे यूज करना है। ठीक, तो स्टाइल वाले ऑप्शन को देखिए, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे तो ये बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, तो आपको कैसे यूज करना है तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आता है यहाँ पे नॉर्मल। तो नॉर्मल क्या होता है, कोई भी टेक्स्ट या वर्ड लिखा है आप उसको नॉर्मल कर देंगे तो जैसे यहाँ पे क्लियर फॉर्मेटिंग काम करता है तो कुछ उसी तरीके से काम करता है। पर ये जो आपने हेडिंग लगाया है कहीं पे अगर ए, कुछ स्पेसिंग दिया हुआ है उसके लिए है। यहाँ पे हम लोग ये क्लियर फॉर्मेटिंग का मतलब क्या है, आप बिल्कुल जीरो कर देंगे जो भी डिजाइनिंग आपने करा है। नॉर्मल में क्या होगा कि आपने जो यहाँ पे स्टाइल के अंदर जितने ऑप्शन यूज़ करें ये वाले, इनको अगर आप नॉर्मल करना चाहते हैं तो ये वाला ऑप्शन यूज़ करेंगे। तो कैसे करेंगे, जैसे एग्जांपल के लिए मैं पूरा कंट्रोल लेकर के सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पे नॉर्मल करेंगे, देखिए यहाँ पे नॉर्मल कौन कौन सा हो रहा है। यहाँ पे स्पेसिंग जो दी है वो नॉर्मल होगा। यहाँ पे हम लोगों ने कुछ पैराग्राफ वाले ऑप्शन यूज़ करे हैं वो नॉर्मल होगा। देखिए तो ये यहाँ पे पूरी जो फॉर्मेटिंग है वो क्लियर नहीं होगी। फॉर्मेट क्लियर का मतलब क्या होता है, जो आपने डिजाइनिंग करा वो हटेगी। ठीक, और जो यहाँ पे आप नॉर्मल करेंगे वहाँ पे क्या होगा कि आपने जो यहाँ पे पैराग्राफ स्टाइलिंग करी है तो स्टाइल हटेगी, यहाँ पे क्या होगी, फॉर्मेटिंग हटेगी। ठीक, तो यहाँ पे मैं नॉर्मल कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे पूरा ये नॉर्मल हो चुका है। जो भी हमने हेडिंग यूज करा था और यहाँ पे ये जो हमने लाइनिंग यूज करा था सब हट चुका है। ठीक, तो ये नॉर्मल हो चुका है। फिर आगे आता है यहाँ पे नो स्पेसिंग। नो स्पेसिंग का मतलब क्या है कि आप बीच बीच में देखिए यहाँ पे जगह खाली है, तो आप क्या करेंगे उसको हटा दें, सेलेक्ट करेंगे नो स्पेसिंग, पूरी जो जगह बेकार हो रही थी वो पूरी हट चुकी है। ठीक, यहाँ पे देखिए स्पेसिंग काफ़ी ज़्यादा हो रही है, हमने इसे सेलेक्ट करा नो स्पेसिंग, पूरी जो जगह थी अब यूज होने लग गई। ठीक, तो आपको क्या करना है, ऐसे यहाँ पे नो स्पेसिंग का मतलब यही है। फिर आता है हेडिंग, कंट्रोल ऑल करके इसको वापस नॉर्मल। फिर आता है हेडिंग। हेडिंग क्या होती है, आप जैसे बुक देखे होंगे उसका मेन जो टॉपिक होता है, जैसे यहाँ पे ये टॉपिक लिखा हुआ है, ये क्या है, एक हेडिंग है। तो इस हेडिंग के लिए हम लोग इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हेडिंग वन कर देंगे। तो अब जो टॉपिक है वो एक हेडिंग बन चुकी है। ये देखिए यहाँ पे ये इसके अंदर जितना लिखा हुआ है ये पूरा यहाँ पे एक हेडिंग हो चुकी है। ऐसे आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक जो ये पैराग्राफ लिखा है, आप पैराग्राफ, इसको हम लोग हेडिंग बनाना चाहते हैं, इसको मैंने सेलेक्ट करा। अब यहाँ पे ये हेडिंग वन कर दिया इसको भी। यहाँ पे ये गया मैं, ये देखिए एक पहले हेडिंग हो गई, हेडिंग वन के अंदर इतना आ रहा था, हेडिंग टू के अंदर इतना आ रहा था। ठीक, तो ये क्या हो गई, हेडिंग वन हो गई। ऐसे आप क्या कर सकते हैं, हेडिंग के अंदर हेडिंग लगा सकते हैं। हेडिंग के अंदर हेडिंग कैसे लगाएंगे, यहाँ पे जैसे ये ट्राई लिखा हुआ है तो अब हम लोग क्या करते हैं, ट्राई को हेडिंग टू बना देते हैं। मेन हेडिंग ये हो गई, फिर इसके अंदर जो हेडिंग टू है वो लगा देते हैं। देखिए अभी हेडिंग टू तक है, जैसे हम लोग हेडिंग टू लगा देंगे तो हेडिंग थ्री आ जाएगी। देखिए हेडिंग टू लगा दे, यहाँ पे हेडिंग थ्री का ऑप्शन आने लग गया। तो ये हेडिंग टू के अंदर इतना आ रहा है, पर इसके अंदर क्या आता है, ये हेडिंग टू आ रहा है ऐसा।
तो आप बुक में देखे होंगे पॉइंट वन, फिर मतलब पहला जो मेन हेडिंग होती है वो ए हो जाती है, फिर ए के अंदर आता है ए वन, फिर आता है ए टू ए थ्री, फिर A two three A three के अंदर आता है ए टू पॉइंट वन, ऐसा। तो ये क्या होती है, हेडिंग होती है, जो मेन हेडिंग होती है। जैसे मैंने बताया यहाँ पे टॉपिक जो था वो हेडिंग था, तो हम लोग ऐसे इसको शो करते हैं। इसका बेनिफिट आगे हमें बहुत मिलने वाला है, तो इसलिए आपको इसको प्रैक्टिस करना है कि हेडिंग कौन सी होती है, फर्स्ट हेडिंग सेकंड हेडिंग का मतलब क्या होता है, फर्स्ट हेडिंग सेकंड हेडिंग से क्या बेनिफिट होने वाला है। तो आपको प्रैक्टिस करना है। अगर आपको समझ में नहीं आया हो तो मैं एक बार और बना दूंगा वीडियो। अभी हमारा वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाता है अपन ये समझते समझते, इसलिए हम लोग क्या करते हैं अभी इसको छोड़ते हैं। आपको समझ लेना है कि ये जो हेडिंग है, हेडिंग क्या होती है। आपकी बुक होती है उसमें किसी चीज़ के बारे में जब डेफिनेशन या कुछ दिखाया जाता है तो उसके अंदर कोई मतलब पहला पॉइंट होता है, जैसे आप कंप्यूटर के बारे में पढ़ रहे हैं तो कंप्यूटर क्या हो गया, एक इनपुट आउटपुट डिवाइस हो गया, कंप्यूटर एक मेन हेडिंग हो गई, ठीक, ये मेन हेडिंग हो गई कंप्यूटर। कंप्यूटर के अंदर फिर होता है इनपुट डिवाइस, फिर होता है आउटपुट डिवाइस। ये तो क्या हो गए, मेन हेडिंग की ये सब हेडिंग हो गए। तो ऐसा ये हेडिंग काम करती है। तो आप अगर नहीं समझ में आए तो मैं एक जो विजुअल है उसके द्वारा भी एक आखिरी में थोड़ा सा समझा ही देता हूँ। ये देखिए, हम लोग यहाँ पे जैसे ये है, एक मेन एक पेज है आपकी बुक है। बुक में क्या होता है, यहाँ पे जो ये बुक है उसमें क्या होती है, एक हेडिंग हो गई, फिर उस हेडिंग में क्या होता है, यहाँ पे थोड़ी जगह खाली रहती है, यहाँ पे पूरा एक हम लोग पॉइंट लिखते हैं, उसके बारे में कुछ कुछ लाइनें लिखते हैं, डेफिनेशन लिख दिया उसका पूरा वो लिख दिया। फिर पता चला यहाँ पे यह क्या था, कंप्यूटर था। फिर कंप्यूटर क्या होते हैं, टू टाइप के होते हैं। अभी हम लोग एग्जांपल ले रहे हैं, कंप्यूटर चार तरीके से होते हैं, पर अभी हम लोग हेडिंग ले रहे हैं कंप्यूटर क्या होते हैं, दो तरह के होते हैं। पहला पॉइंट हमने डाला ये, फिर हमने डाला टू, तो ये क्या होगा, एक हेडिंग हो गई कंप्यूटर। फिर कंप्यूटर के अंदर ये दो हेडिंग और आ गई। फिर अब हमने लिखा कि जो दूसरा कंप्यूटर होता है, दूसरे कंप्यूटर में क्या होता है कि उसमें इनपुट आउटपुट का काम होता है, मतलब केवल वो क्या करता है, सर्वर का काम करता है, उसमें हम लोग डाटा स्टोर करते हैं। तो हमने क्या कर दिया, उसका एक पहला पॉइंट था वो सर्वर वाला हो गया, दू, दूसरा नंबर कंप्यूटर था उसका मेन फ्रेम कंप्यूटर था एग्जाम्पल के लिए। मेन फ्रेम कंप्यूटर क्या करता है, पहला पॉइंट होता है सर्वर डाटा स्टोर करता है। दूसरा क्या होता है इसका नेटवर्किंग के लिए, नेटवर्किंग में वो करता है। पहला जो था वो सर्वर में करता था। तो ये दोनों चीज़ें हो गई। तो आपको क्या करना है, ऐसे जो हेडिंग हो गई तो पहला पॉइंट हो गया, इस पॉइंट के अंदर ये दो पॉइंट आए, फिर दो पॉइंट के अंदर भी एक पॉइंट आ गया। तो आपको ये सब क्या होने वाला है, आगे यूज होने वाला है। तो आपको जो हेडिंग है आपको ध्यान रखना है, फर्स्ट हेडिंग क्या होती है, सेकंड हेडिंग क्या होती है, थर्ड हेडिंग क्या होती है। जो हेडिंग वन होती है वो सबसे बड़ी हेडिंग होती है, फिर उसके अंदर सेकंड हेडिंग होती है, फिर उसके अंदर थर्ड हेडिंग आती है। तो आपको ध्यान रखना हेडिंग हो गया। फिर आता है यहाँ पे सब टाइटल होता है। सब टाइटल क्या होता है, जैसे कुछ पॉइंट लिखे हुए हैं, आप उसको जो टाइटल होता है उसका सब टाइटल, जैसे आप बुक पढ़ते हैं, बुक नहीं आप वीडियो देखते हैं उसके नीचे चलता रहता है सब टाइटल। तो ऐसे यहाँ पे सब टाइटल यहाँ पे पॉइंट दिए हुए हैं कि आप जैसे चाहे तो उसको डिजाइन कर दे ताकि आपको समझ में आए कि सब टाइटल है। फिर ऐसे आता है ये एम्फेसाइज आता है, फिर आता है क्वार्ट्स आते हैं। क्वार्ट्स क्या होते हैं, जैसे आप कहीं कहीं शायरी पढ़ते हैं, बुक पढ़ते हैं, या फिर आप ये क्या बोलते हैं, पोएम पढ़ते हैं, वहाँ पे क्या होता है उस क्वांट्स के जैसे ये ये वाला यूज़ किया जाता है, क्वांट्स वाला, क्वाट वाला, तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। फिर ये ऐसे बेसिक होता है, अगर आप कुछ नहीं यूज़ करना चाहते तो क्लियर फॉर्मेटिंग कर देंगे तो जितना भी आपने यहाँ पे ये यूज़ करा है वो सब हट जाएगा, या फिर आप नॉर्मल कर देंगे तो भी ये हट जाएगा। ठीक, समझ में आया होगा। स्टाइल के अंदर बेसिक आपको ज़्यादा इतना ध्यान नहीं देना है, आपको केवल ये जो हेडिंग दी हुई है उसका यूज़ करना है और ये जो टाइटल दिया हुआ है इसको यूज़ करना है, बाकी आपको इतना परेशान नहीं होना है। टाइटल क्या होता है, आप बुक देखते हैं, बुक का चैप्टर वन, फिर चैप्टर वन के बारे में थोड़ा उसका जो चैप्टर का नाम होता है वो लिखा रहता है, तो ये हेडिंग, ये टाइटल होता है। हेडिंग क्या होती है, बुक के अंदर जो टॉपिक होते हैं उनको हम लोग हेडिंग बोलते हैं। समझ में आया? नहीं आया तो आप बताइएगा तो हम लोग एक बार और बता देंगे। फिर आगे आता है एडिटिंग। एडिटिंग में क्या होता है, यहाँ पे पहला ऑप्शन आता है फाइंड। फाइंड क्या होता है, आप कुछ वर्ड ढूंढना चाहते हैं, आप इतना बड़ा पेज है इसके अंदर हमें कुछ पॉइंट ढूंढना है, पॉइंट ढूंढना है तो हम लोग कैसे ढूंढेंगे, तो हम लोग क्या करेंगे, इसे सर्च करेंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, फाइंड करते हैं। फाइंड में जैसे क्लिक करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ पे टॉपिक यहाँ पे लिखेंगे हम लोग, लिखते क्या लिखते, टॉपिक लिखते टी ओ पी आई सी। अब देखिए जितनी जगह टॉपिक होगा वहाँ पे क्या हो जाएगा, हाईलाइट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे ये टॉपिक लिखा है, यहाँ पे हाईलाइट हो रहा है, यहाँ पे है, जितनी जगह यहाँ पे टॉपिक लिखा है वो सब हाईलाइट हो रहा है। ये देखिए यहाँ पे टॉपिक लिखा है, यहाँ पे भी लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा है, जितनी जगह आप लिखा है वहाँ पे हो जाएगा। ऐसी एक चीज़ और एक दो कुछ ढूंढ लेते हैं। यहाँ पे हमने फाइंड में क्लिक करा, अब हम ढूंढ लेते हैं, मेन ढूंढ लेते हैं, एम ए I N. तो देखिए यहाँ पे ये मेन लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है, तो जहाँ जहाँ मेन लिखा होगा वो, वो वर्ड क्या हो जाएंगे, हाईलाइट हो जाएंगे। तो ये हो गया। फिर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे फाइंड के अंदर ये हो गया, ये ऐसा गो टू लिखा हुआ है, आप यहाँ पे इतना वो सर्च नहीं करेंगे। आपको मेन यहाँ पे जो पहला फाइंड वाला है, आपको ये बस ये वर्ड वाला यूज होता है, तो इसलिए आपको यही ढूंढना है, ये पेज भी ढूंढना है। ये आप यहाँ पे अभी हम लोग आगे देखेंगे। अभी यहाँ पे कंट्रोल इंटर दबाएंगे तो नया पेज होगा। आपको एक चीज़ और बताना हमने छूट गया था, आप समझ लीजिए, अब यहाँ पे याद आ गया। आप जहाँ से वो इंटर कर देंगे, कंट्रोल और इंटर दबा देंगे तो क्या हो जाएगा, नया पेज में पहुँच जाएंगे आप। जैसे यहाँ से मैं चाहता हूँ कि ये पेज यहाँ पे क्लोज हो जाना चाहिए, जैसे ये एक पॉइंट ये था, ये पॉइंट हो गया। अब मैं चाहता हूँ ये पेज जो है तो क्लोज हो जाना चाहिए, इसके बाद जितना भी लाइन है वो दूसरे पेज आना चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, कंट्रोल दबा के इंटर दबा देंगे। देखिए तो जो ये पहला पेज था उसका जो बाकी कंटेंट था वो दूसरे पेज में आ चुका है। आपको ज़्यादा इंटर स्पेस दबाने की जरूरत नहीं पड़ी। हम लोग ये चाहते हैं यहाँ से जितना नीचे दूसरे पेज में आना चाहिए, हम लोग कंट्रोल और इंटर दबा देंगे तो क्या हो जाएगा, वो नए पेज में पहुँच जाएगा। ठीक, तो आपको ध्यान रखना है। फिर ऐसे ही आपको क्या करना है, फाइंड में जाना है और अगर आप यहाँ पे फाइंड में क्लिक करते हैं, देखिए यहाँ पे और भी ऑप्शन आ रहा है पेज ढूंढने का। ठीक, आप यहाँ पे और वो कर सकते हैं, हेडिंग ढूंढ सकते हैं, टॉपिक ढूंढ सकते हैं। देखिए जो हमने बनाया था इसका, देखिए यहाँ पे ढूंढते समय यहाँ पे भी ये बेनिफिट मिल रहा है। यहाँ पे हमने फाइंड में क्लिक करा, अब मैं यहाँ पे हेडिंग में जाता हूँ। देखिए यहाँ पे दो हमने हेडिंग बनाई थी, एक तो ट्राई बनाया था, देखिए ट्राई में पहुँच गए, टॉपिक में क्लिक करेंगे तो टॉपिक में पहुँच जाएंगे। तो यहाँ पे भी इसका बेनिफिट मिल रहा है, आप जैसे चाहें इसका यूज कर सकते हैं। ठीक, समझ में आ रहा होगा, नहीं आएगा तो आप बताइएगा तो हम एक बार और इसका समझा देंगे। आगे बढ़ते आगे आता है रिप्लेस। रिप्लेस क्या होता है, किसी वर्ड या टेक्स्ट को आप क्या करते हैं, किसी नए वर्ड से रिप्लेस कर देते हैं, चेंज कर देते हैं। तो मैं क्या करना चाहता हूँ कि जो हमारा टॉपिक वर्ड है, यहाँ पे ये बहुत सारे टॉपिक लिखे हैं, हम लोग चाहते हैं टॉपिक जो है T T O P I C, जो टॉपिक है हमारा, वो टॉपिक किससे रिप्लेस हो जाए, इसको हम कर देते हैं न्यू से। तो हम लोग लिख देते हैं एन ई डब्ल्यू न्यू, और रिप्लेस आल में, रिप्लेस में करेंगे तो जो पहला वर्ड है वो बस रिप्लेस होगा। हम लोग रिप्लेस आल में करेंगे तो पूरा पूरा जहाँ जहाँ टॉपिक लिखा है पूरा चेंज हो जाएगा और कुछ और आ जाएगा। तो मैंने रिप्लेस आल में क्लिक करा और ओके कर दिया। तो तेरह जगह थे जहाँ पे टॉपिक लिखा हुआ था, तो उस जगह पे अब क्या आ चुका है, न्यू आ चुका है। देख लेते हैं हम लोग, यहाँ पे देखिए न्यू आ चुका है और भी यहाँ पे न्यू आ चुका है। जितनी जगह आपको टॉपिक मिला था वहाँ पे अब क्या आ चुका है, न्यू। तो आप फाइंड करेंगे ना, आप न्यू टॉपिक फाइंड करेंगे तो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। देखिए क्यों नहीं मिलेगा, क्योंकि हमने जितने भी टॉपिक थे उसको रिप्लेस कर दिया न्यू से। तो अब हमें क्या है, न्यू ढूंढना है, तो न्यू लिखेंगे, न्यू लिखते हैं एन ई डब्ल्यू। अब देखिए यहाँ पे ये न्यू लिखा है, यहाँ न्यू लिखा है, यहाँ पे लिखा है, जितनी भी जगह टॉपिक था वहाँ पे क्या हो चुका है, न्यू हो चुका है। अब वापस आप चाहते हैं कि न्यू को रिप्लेस कर दे किससे, टॉपिक से, तो हम लोग क्या करेंगे, रिप्लेस में क्लिक करेंगे, न्यू को रिप्लेस करना चाहते हैं टॉपिक से, टी ओ पी आई सी, और रिप्लेस आल कर देंगे तो फिर से वापस से तेरह जगह जो थे वहाँ पे क्या आ चुका है, टॉपिक आ चुका है। ये देखिए, अब अगर आप फाइंड में जाके अगर न्यू ढूंढेंगे तो नहीं मिलेगा, टॉपिक ढूंढेंगे तो, तो मिल जाएगा। अगर अब मैं न्यू ढूंढूँ तो नहीं मिलेगा। देखिए एन ई डब्ल्यू, क्योंकि हमने न्यू की जगह अपनी हमने क्या कर दिया, टॉपिक ढूंढ दिया, एन ई डब्ल्यू। देखिए न्यू जो है नहीं आ रहा है, एक जगह आ रहा है क्योंकि अभी हम लोगों ने जब न्यू लिखा तो यहाँ पे लिख चुका, ऑटोमेटिक लिखा गया। ठीक, यहाँ पे हम लोगों ने न्यू लिख दिया, इस वजह से आ रहा है। तो समझ में आया होगा रिप्लेस का मतलब क्या होता है। फिर आता है सेलेक्ट। सेलेक्ट क्या होता है कि सेलेक्ट जैसे हम लोग यहाँ पे ऐसे सेलेक्ट करते हैं, ऐसा जब मैंने बताया था शुरू में कि आपको माउस में क्लिक करके ऐसे खिसका देना, ड्रैग कर देना तो सेलेक्ट हो जाएगा। तो आप चाहे तो यहाँ से ऐसे सेलेक्ट कर सकते हैं, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट में करेंगे तो एक एक ऑब्जेक्ट सेलेक्ट होगा, सेलेक्ट ऑल में करेंगे तो पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। तो आप चाहे तो ऐसे ऐसे करके सेलेक्ट करें, या फिर कंट्रोल ए दबा देंगे तो भी पूरा सेलेक्ट हो जाएगा, या फिर आप सेलेक्ट ऑल करेंगे तो भी पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। तो सेलेक्ट का मतलब यही है, आप चाहे तो एक एक पॉइंट सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे आके, या फिर आप माउस ऐसे घुमा के कर सकते हैं, या फिर आप क्या कर सकते हैं, शिफ्ट दबा के आप ऊपर नीचे लेफ्ट राइट वाली जो बटन होती है, की होती है, आप उसको दबाएंगे तो भी क्या होगा, सेलेक्ट हो जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे शिफ्ट दबाता हूँ, नीचे जाता हूँ, ऐसा नीचे वाली तीर होती है अपनी जो कीबोर्ड होता है ना, उसमें देखे होंगे आप चार की होंगी, तीर बनी होगी ऊपर नीचे लेफ्ट राइट। तो आपको क्या करना है, शिफ्ट दबा के ऐसे ऐसे नीचे करेंगे तो नीचे की जितनी भी लाइनें वो सेलेक्ट होगी। और अगर आप एक एक वर्ड सेलेक्ट करना चाहते हैं तो ऐसे सेलेक्ट होगा, देखिए यहाँ पे। और अगर शिफ्ट और कंट्रोल दबा लेते हैं, शिफ्ट दबा लिया मैंने और कंट्रोल दबा लिया, तो अब क्या होगा, ऐसा अगर मैं खिसकाता हूँ तो क्या होगा, ऐसे ऐसे पूरा एक एक वर्ड सेलेक्ट होगा। देखिए यहाँ पे central, idea, called the topic. और अगर आप ऐसा देखिए यहाँ पे एक एक करके अगर ये शिफ्ट दबाए बस के करेंगे तो एक एक टेक्स्ट जो है सेलेक्ट होगा, पर अगर आप शिफ्ट और कंट्रोल दबा लेंगे तो पूरा पूरा वर्ड सेलेक्ट होगा ये।
ठीक, तो आपको ध्यान रखना है। और ये सल-, सेलेक्ट समझ में आया होगा। सेलेक्ट करने के लिए आप ऐसे सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर कंट्रोल ए दबाएंगे तो भी पूरा सेलेक्ट हो जाएगा, या फिर शिफ्ट और कंट्रोल दबा के भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो समझ में आया होगा। अगला जो हमारा टॉपिक होगा वो इंसर्ट होगा। इंसर्ट के अंदर हम लोग देखेंगे कि जो पेज होता है, टेबल, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, इनके यूज करने से हमें क्या बेनिफिट मिलेगा और क्या-क्या हम लोग एडिटिंग कर सकते हैं। इंसर्ट का मेन मतलब ये होता है कोई भी फाइल अपन कंप्यूटर से इसमें डालना चाहते हैं, फोटो, पिक्चर डालना चाहते हैं कोई सी, या फिर हम लोग कोई मटेरियल डालना चाहते हैं, डिजाइन या फिर शेप डालना चाहते हैं, तो वो सब हम लोग इंसर्ट के अंदर सीखेंगे। तो अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक Share Subscribe जरूर करें। और अगर आपको कोई सवाल या क्वेश्चन है तो हमारा व्हाट्सएप नंबर और टेलीग्राम जो भी नंबर है सब दिए हुए हैं, तो आप आराम से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही। चैनल Subscribe करें। धन्यवाद।